हेलो फ्रेंड्स, हाय, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। भगवान की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहे। आज हमारे मन में और बहुत से लोगों के मन में यह कन्फ्यूजन है कि उदया तिथि से क्यों नहीं रक्षा rakhi का त्यौहार मनाया जा रहा है। आए पापा, उदया तिथि से क्यों नहीं rakhi का त्यौहार मनाया जा रहा है? आप बोल रहे हैं कि रात से ही शुरू हो जाएगा। वैसे तो आप बोलते हैं कि हर पर्व सूर्य उदय के बाद जो तिथि प्रारंभ होता है उसी में मनाया जाता है, और बहुत सारे लोग बोल भी रहे हैं कि बारह तारीख को ही rakhi मनाया जाएगा।
तुम्हारा कथन सत्य है। उदया तिथि की प्रधानता रहती है और उदया तिथि होने से यद्यपि पूर्णमासी कल बहुत कम है, सवा सात बजे तक ही पूर्णमासी है और इस इसके बाद वह परिवाह हो जाता है भादों का। भादों का परिवाह हो जाने के साथ ही वह जो पंचक का नक्षत्र जो है धनिष्ठा, वह प्रारंभ हो जाता है। धनिष्ठा नक्षत्र उस दिन बतलाया गया था कि पांच अंतिम नक्षत्र जो होते हैं वो पंचक कहे जाते हैं, धनिष्ठा से रेवती तक के। अब पंचक में कोई भी शुभ कार्य वर्जित हो जाता है। rakshabandhan में बहन भाइयों के दीर्घायु की कामना करते हैं और जब वह शुभ मुहूर्त नहीं रहता है तो वह दीर्घायु संभव नहीं हो पाता है। तो बहुत जल्दी करना ही है कल है, तो कल प्रातः काल सवा सात बजे तक आप rakhi बांध सकती हैं, इसके बाद में नहीं करना है। और इसीलिए पंचांग निर्माता स्पष्ट रूप से घोषणा कर दिए कि रात्रि में आज के दिन रात्रि में जब भद्रा समाप्त हो जाता है तब rakshabandhan का कार्य प्रारंभ किया जाए। भद्रा समाप्ति के बाद रात में करना कोई निषेध नहीं है, लेकिन पंचक में गांठ बांधना या शुभ काम कुछ भी करना यह एकदम सर्वथा निषेध है। इसलिए कल rakhi नहीं बनाएंगे, नहीं बांधेंगे, क्योंकि कामना तो हमारी है भाई के कल्याण की, तो वह हम कल नहीं करेंगे सवा सात बजे के बाद।
यही कारण है कि कल rakhi नहीं बनाई जाएगी, क्योंकि प्रातः काल ही वह पूर्णमासी समाप्त हो जाता है। एक तो भादों का परिवाह होता है, दूसरा पंचक हो जाता है। इन दो कारणों से rakhi नहीं बांधी जाएगी। बस यही विशेष बात कल स्पष्ट करना छूट गया था, इसलिए आज तुम्हें या और अन्य कई व्यक्तियों के मन में यह संशय हो गया कि जब 12 तारीख को पूर्णमासी है और सूर्योदय के समय में पूर्णमासी है तो अन्य व्रत त्योहार के समान दिन भर हम क्यों नहीं मनावें। तो दिन भर नहीं मनाने का कारण ही मैं स्पष्ट किया हूँ, इसी को मान करके और व्रत त्योहार को मनाना चाहिए। बस इतनी ही बात है। कल के ही ब्लॉक में जोड़ लीजिए।
मतलब पचक, पचक मेन रीजन पचक आ जा रहा है और दूसरा
मैं मैं मेन रीजन पचक है और भादो है
अच्छा, भादों में शुभ काम नहीं किया जाता है
जी। तो भादो हो गया और साथ साथ पंचक हो गया। पंचक ज़्यादा घातक है, पंचक जो है वो ज़्यादा घातक है वो वह भादो से।
हाँ। अच्छा।
यदि पंचक नहीं रहता तो भादो का होना को इग्नोर किया जा सकता था।
हम्म।
वह निर्णय सिंधु के अनुसार की जो उदया तिथि है उसी की मान्यता दिन भर रहेगी, लेकिन पंचक जो है वो नक्षत्र आ जाने से वह शुभ कार्य एकदम वर्जित है। यह निर्णय सिंधु का भी निर्णय है, इसलिए हम rakshabandhan कल नहीं करेंगे।
आई होप आप लोग क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी, क्योंकि बहुत सारा कन्फ्यूज़न होता है, सबके मन में कन्फ्यूज़न ऐसा हो रहा है, तो अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को Like, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा।
है।
अपनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी कन्फ्यूज़न में आके कुछ गलत काम ना करें और वो भी सही मुहूर्त में सही तरीके से rakshabandhan का त्यौहार मना सकें। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, love you all, take care.